हाई फ्रेंड्स बैंकिंग के आदी मैं आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए क्वाडिक एक्वेशन लेकर आया हूं जिसको हम इनेक्विलिटी बोलते हैं मैं इसका बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है आज कल सभी एक्जाम में इसके पांसेट एक्वेशन पूछे जार है या माइनस भी आ सकता है यहां भी माइनस असकता है एको हम बोलते हैं कॉफिशेंट ओफ एक्स स्क्वाइर बे को बोलते हैं कॉफिशेंट ओफ एक्स और सी जो हम है हमारा यहां पर कॉंस्टेंट टर्म होती है इस वीडियो में मैं आपको only basic बताऊंगा इसके बाद एक को हम क्या करेंगे multiply करेंगे ठीक है A और C को multiply करेंगे इसके पाद जो value आएगी उसको क्या करेंगे हम फिर B लेंगे हम इसको break करेंगे plus करके या फिर minus करके plus या minus करने पर इसको तो हम 2 में divide करेंगे उसके बाद क्या होगा plus या minus करने पर उसकी value आने चाहिए B और उसकी उनको हम multiply करेंगे तो जो हमार answer आना चाहिए वो किसके बराबर आना चाहिए जो हमने A और C को multiply करके बताया था ठीक है उम्मीद है आपको पसंद आ रहा होगा ठीक है उसके बाद क्या है conditions for root जब क्या होगा जो constant term है हमारी जो C है हमारा constant term उसके जो आगे जो sign लगा है अगर वो positive है तो हमेशा क्या होगा root जो होंगे addition करके होंगे यहां से हम A और C की value निकालेंगे ठीक है उसके बाद हम B को मैंने आपको बताया break करेंगे हम break करके जो root निका होगा तो जो B को हम break करेंगे तो addition करके हम break करेंगे समझ रहें friends ठीक है तब roots निकलेंगे तो addition करके उसके roots निकाले जाएंगे अगर constant term हमारी negative है तो उसके जो root निकालेंगे हम direct subject करके root निकालेंगे ठीक है आप ऐसे समझ सकते हैं plus हुआ तो addition minus हुआ तो subject है condition of always greater than हमारे जब 5-6 question पूछे चाते हैं उसमें से एक आज या एक से दो question जरूर ऐसे जरूर होते हैं जिसके अंदर यह condition आती है और हमको आग बंद करके बस सीधा tick करना होता है हमारा बस मुश्किल से 2 second लगता है इस बात कि मैं guarantee आपको देता हूं कि यदि आप में से अच्छे स quadratic equation पढ़ लिए तो आप 2 मिनिट के अंदर 5-6 question जितने भी आयेगा वो कर पाएंगे condition of always greater than अगर statement 1 हमारा दिखा जाए x square minus bx plus c is equal to 0 है और second equation अगर हमारी दिखर किये py square plus qy plus r is equal to 0 अगर ऐसा भी आपको कहीं भी दिख जाए exam में दो statement इस तरह से दिख जाए तो हमेशा जो first statement है उसकी value उसके जो roots की value है वो हमेशा बड़ी होगी second statement वाले से conditions of always c and d if in both statements sign of constant terms is negative जो जैसे जो इस constant term है इसकी value इसमें अगर जो इसका coefficient है उसका आगे जो sign है वो अगर negative होगा तो हमेशा जो answer होगा वो c and d होगा हमेशा कोई साभी question लेके देख लीजिए आप तो उसका हमेशा answer c and d होगा उमेदें आपको पसंद आया होगा इसके बाद मैं आपको एक थोड़ा example के साथ समझा देता हूँ कि हम जो roots निकालेंगे अगर हाँ एक बात और आपको अगर tables अगर 20 तक याद है तो बहुत अच्छी ब 5x plus 6 is equal to 0 second statement दे दिया y square plus 5x plus 5y plus 6 is equal to 0 तो हमने क्या करा यहाँ पर a की value कितनी है देखिए a की value है 1 c की value है 6 plus का 6 plus का 1 plus का 6 और जो b की value है minus का 5 यहाँ से a की value 1 c की value 6 और b की value है 5 ठीक है उसके बाद मैंने आपको बता है था a और c की value को multiply करना है तो a multiplied by c करा तो कितना हुआ 1 multiplied by 6 is equal to 6 ठीक है उसके बाद मैंने आपको बताया था अगर यहाँ पर positive है तो जो इसका root निकलेंगे वो हम कैसे निकलेंगे 8 करके निकलेंगे तो 5 को हमको इस तरह से break करना है कि plus करने पर 5 आ जाए इसको तोड़ना है break करना है दो part में plus करने पर 5 आना चाहिए और multiply करने पर 6 आना चाहिए आपको पता है इतना तो सभी जानते है तो 3 जा 6 होता है तो 2 multiplied by 3 is equal to 6 तो इसके root हो गए यहां से minus 2 और minus 3 ठीक है हमेशा धियान रखना है जैसे यहां पर minus आ रहा है ठीक है जब इसको add करेंगे तो minus 2x और minus 3x हो गई है ठीक है और जब इसको 0 की side हम root लेके जाएंगे हमेशा क्या करना है तो वो क्या हो जाएगा minus inside जाएगा तो plus मा हो जाएगा तो इसके जो root निकलेंगे roots कैसे निकलेंगे एक 2 निकलेगा एक 3 निकलेगा इसी तरह से जब देखा जाए इसके अंदर भी वही बात है a multiplied by c is equal to 6 आ जाएगा b को break करना है 5 को हमने 3 और 2 में break किय ठीक है यहां पर क्या है प्लस है तो इदर जाएगा तो मैंस मोई जाएगा minus 2 minus 3 तो यह क्या हो गया यहां पर plus 2 है plus 3 य मैंश का 3 आ हो कि हमेशा greater than हो गया हमारा तो x greater than y हमेशा answer हो जाएगा ठीक है उसकी बाद ऐसे ही मैं आपको एक cnd वाला भी कंडिशन बता ही देता हूं लगयात देखिए जैसे माल लीजिए फर्स्ट स्टेटमेंट दे दिया आपको x square minus 5x minus 6 is equal to 0 दूसर स्टेटमेंट दे दिया y square plus 5y minus 6 is equal to 0 अब मैंने जब आपको बताया था कि दोनों negative negative होता है तो हम क्या करते हैं root कैसे निकालते हैं negative करके निकालते हैं ठीक है तो हमने किया 1 multiply करा 6 अब देखो अब यहां पर 3 और 2 नहीं होगा क्योंकि मैंने आपको बताया था जा 6 होता है 3 और 2 के 8 करने 5 आता है लेकिन यहां पर क्या है negative का sign है इसलिए हमको क्या करना पड़ेगा सब्टेक्ट करके करना पड़ेगा आप समझ चुके हैं कि क्या ना चाहिए 6 बन जा 1 6 और 1 अब sign कैसे देना हमको यहां पर negative बड़ा था इस side जाएगा तो positive में बड़ा हो जाएगा तो plus 6 बड़ा हो गया यह minus का यह छोटा हो गया इसी तरह से इसके अंदर भी सब्टेक्ट करके निकलेगा सब्टेक्ट करके निकलेगा तो देखिए 6 ने 5 6 बन जा 6 इसमें भी 6 और 1 ठीक है 6 और 1 हुआ अब इसमें क्या है बड़ा sign कौन सा है इधर sign कौन सा है plus का है न तो इस side जाएगे तो minus का हो गया यह plus का हो गया तो क्या हुआ यहां पर देखिए अब compare कैसे करेंगे plus 6 है यह minus 6 से बढ़ा है plus 1 से बढ़ा है यह minus 1 है यह minus 6 से तो बढ़ा है लेकिन यहां पर plus 1 आ गया यह plus 1 इस minus 1 से बढ़ा हो गया answer आ गया हमारा cnd मतलब can not be determined उमेदे आपको वीडियो मेरा नहीं पड़ेगी हमेशा अब दो मिट के अंदर पांच क्यों अराम से अंसर कर पाएंगे थैंक यू अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू ठैंक्स अलोट